टेन में कोई डाउट है आपका किसी का? टेन में अगर मान लो कोई डाउट आपका, कोई ऑप्शन समझ में नहीं आया हो, एक बार में ज़्यादा समझ में, क्या बात है, दो बार हो गया।
नहीं, दो बार बताया था ना ये तो।
देखो आज हम सीखने वाले हैं ms word का डे इलेवन। तो मैं पढ़ के बता दो कितने पॉइंट है टोटल। टोटल इसमें पॉइंट है तेरह। तो पहला पॉइंट है हमारा एनवलप, दूसरा पॉइंट है हमारा label, spelling and grammar, word count, new comment, delete, previous, next, track changes, show markup, accept, reject and protect document. ये तेरह पॉइंट आज सब सीखने वाले हो, ठीक है। तो पहला पॉइंट है एनवलप कैसे बनाते हैं। एनवलप क्या होता है देखो, जैसे मेरे पास ये देखो सर्टिफिकेट आया मेल के द्वारा कुरियर से। अभी जो मेरा सर्टिफिकेट आया हुआ है इस पे देखो एड्रेस लिखा हुआ है, यहाँ देखोगे लिखा हुआ है टू और यहाँ देखोगे लिखा हुआ है फ्रॉम। फ्रॉम तो थोड़ा सा मिट गया, देखो दिख रहा है कि नहीं? तो टू का मतलब होता है कि किसको ये मेल जाएगा, और फ्रॉम का मतलब होता है भेजने वाला। तो इसमें दो एड्रेस होते हैं, एक भेजने वाले का और एक रिसीवर का, ठीक है।
रिसीवर।
देखो यहाँ पे दो एड्रेस है। रिसीवर में देखोगे टू में मेरा नाम है, नीट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी NIT computer, mister Vipin Kumar, और कहाँ पर है ये? प्रेम कॉलोनी, कुंडली, सोनीपत, हरियाणा। और ये हमारा ब्रांच कोड ये है, कॉन्टैक्ट नंबर ये है, ठीक है। उसके बाद देखोगे फ्रॉम में यहाँ पे लिखा हुआ है ईमैक्स एजुकेशन, और ये कहाँ से आया है? कुरुक्षेत्र से, ठीक है। तो एनवलप में क्या होता है, यही होता है एनवलप। अगर आपको कुछ मेल करना है किसी को तो उसके ऊपर क्या होता है, दो एड्रेस प्रिंट आउट होते हैं, एक टू और एक फ्रॉम का। अगर आपको बनाना है एनवलप तो इसको बनाने के लिए क्या करना है, देखो बस आपको जाना है मेलिंग टैब में और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको एनवलप बनाने का। इसके लिए क्या कर सकते हो आप, पहले कंट्रोल एन करते हैं, एक नया डॉक्यूमेंट आ गया बिल्कुल। अब हमें एक जैसे एग्जांपल मेरे को ना ये किसी को मेल करना है, मान लो सर्टिफिकेट है, ये किसी को मेल करना है, तो इसको मेल करने के लिए मैं पोस्ट ऑफिस में जाऊंगा और मैं बोलूंगा इसको मेल कर दो, वो मना कर देगा भैया इस पर कुछ लिख के दे दो एड्रेस वेड्रेस, और इसकी पैकिंग करो अच्छे से ताकि रास्ते में कहीं टूट फूट ना जाए या फट ना जाए। Good evening. तो इसकी पहले से मुझे पैकिंग करके इस पर मुझे दो एड्रेस लिखने पड़ेंगे, एक टू और एक फ्रॉम, और फिर जाके पोस्ट ऑफिस में मुझे देना पड़ेगा ये। तो एड्रेस कैसे निकालते हैं वो देख लो आप। बस आपको जाना है मेलिंग टैब में और यहाँ मिले आपको एनवलप का ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखोगे लिखा हुआ है डिलीवरी एड्रेस, तो ये टू है या फ्रॉम है, ये टू है, तो यहाँ लिखेंगे पहले टू जहाँ पे हमें डिलीवर करना है, और फिर यहाँ पे लिखेंगे उसका नाम जिसको डिलीवर करना है। मुझे ये डिलीवर करना है किसी श्याम को, तो यहाँ लिखते हैं हम श्याम, और उसके पिताजी का नाम भी लिख सकते हो साथ में। उसके पिताजी का नाम है मान लो राजेश सिंह, तो यहाँ लिख देंगे हम सन ऑफ राजेश सिंह, ये हो गया उसके पिताजी का नाम। उसके बाद यहाँ पे लिख सकते हो उसका एड्रेस। एड्रेस क्या है, जैसे मान लो उसका एड्रेस है हाउस नंबर दस, और ये हाउस नंबर दस कहाँ पर है, जैसे मान लो जो फ्लैट होते हैं वहाँ ब्लॉक्स होते हैं और यहाँ पे गली है, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं हम जो हाउस नंबर दस है ये ये है ए ओ ब्लॉक में, ए ओ ब्लॉक, ठीक है। और ये ए ओ ब्लॉक कहाँ है, मान लो ये है आजादपुर में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे एग्जाम्पल आजादपुर। आजादपुर कहाँ पड़ता है, ये पड़ता है दिल्ली में, तो यहाँ लिख देंगे हम दिल्ली। इतना ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद यहाँ का पिन कोड डाल सकते हो आप, दिल्ली का जो भी पिन कोड है। और फिर यहाँ पे उसका कॉन्टैक्ट नंबर लिख सकते हो, ये कॉन्टैक्ट नंबर है उसका, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखोगे आप फ्रॉम। फ्रॉम यहाँ पे क्या लिखा हुआ देखो, NIT computer Kundli Sonipat Haryana, contact number, ठीक है। और यहाँ पे पिन कोड लिखा हुआ है यहाँ का, ठीक है। मेरे में ये ऑटोमेटिक इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने ना बहुत सा बहुत बार मेल बना रखा है, तो ये एड्रेस यहाँ पे ना फ्रॉम वाला सेव हो गया है। आपके में क्या होगा, ये बिल्कुल ब्लैंक होगा, ऐसे इस तरह से ब्लैंक होगा। आपको आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ऐसे फ्रॉम एनआईटी कंप्यूटर, इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ मैं पेस्ट कर देता हूँ इसको, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। उसके बाद ये लिखने के बाद आपको यहाँ पे करना है ऐड टू डॉक्यूमेंट। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, देखोगे यस करते ही आपका एनवलप बन के तैयार हो जाएगा। ऊपर लिखा हुआ है देखो फ्रॉम और नीचे लिखा हुआ है टू, ठीक है। फ्रॉम मतलब हो गया सेंडर, भेजने वाले का एड्रेस, और टू मतलब हो गया रिसीवर, हमारा श्याम को रिसीव होने वाला ईमेल। अभी काफ़ी बड़ा भी दिख रहा होगा आपको, तो आप इसको सीजर से या किसी भी चीज़ से कट करके अच्छे से उसको चिपका सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो चिपकाने के लिए जो है टेप का इस्तेमाल किया गया है, आप भी चाहो तो टेप का इस्तेमाल कर सकते हो। देखो यहाँ पे अच्छे से चिपकाने के लिए इसको टेप का इस्तेमाल किया गया पूरा अच्छे से, ठीक है। अब जैसे मर्जी वैसे प्रिंट आउट करके इसको टेप से चिपकाओ, फेविकॉल से चिपकाओ, उसके ऊपर चिपका के डाकिया को आप दोगे, वो आपसे कुछ चार्ज लेगा और ये आपका एनवलप भेज देगा वहाँ पे जहाँ का एड्रेस एड्रेस आपने लिखा हुआ है, ठीक है। प्रिंट प्रीव्यू कैसे दिखाई देगा इसका, देखो प्रिंट पे क्लिक करोगे इस तरह से इसका प्रीव्यू दिखाई देगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। एक होता हमारा लेबल। लेबल क्या होता है इसको भी देख लेते हैं एक बार। अब जैसे मान लो कोई दुकान से आप सामान खरीदते हो, दुकानदार क्या करता है, छोटा सा ना लेबल उतार के उस आपके सामान के ऊपर चिपका देता है। उस पर वारंटी लिखा हो सकता है, या मान लो दुकान का बारकोड हो सकता है उसके ऊपर, या दुकान का नाम, एड्रेस, पता, ये सारी चीज़ें हो सकती है उसके ऊपर, ठीक है। तो लेबल बनाते कैसे हैं, लेबल पे क्लिक करोगे, जैसे क्लिक करोगे देखो यहाँ पे लेबल में एड्रेस, नाम, दुकान का नाम, कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हो लेबल में। बारकोड कोई है वो भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। तो हमें तो भाई दुकान का नाम, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर ये चाहिए लेबल के ऊपर। तो यहाँ पे दुकान का नाम लिखते हैं, मान लो दुकान का नाम है श्याम इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, श्याम इलेक्ट्रॉनिक्स। अब ये श्याम इलेक्ट्रॉनिक्स है कहाँ पर? ये है मान लो गुप्ता मार्केट में, तो यहाँ लिखते हैं गुप्ता मार्केट। और गुप्ता मार्केट कहाँ पर है? ये है पियाऊ मनियारी, ठीक है। ये कहाँ पर है पियाऊ मनियारी? ये है कुंडली गांव में, कुंडली गांव। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दुकान वाले का जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। इतना समझ में आ गया आपको? लेबल में कुछ और लिखना है तो वो भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक सेटिंग होती है, ऑप्शन में जाना आपको। ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ आप देखोगे आपको एक पेज में दो लेटर चाहिए, मतलब एक पेज में आपको दो लेबल चाहिए, या एक पेज में आपको चार लेबल चाहिए, या एक पेज में आपको तीस लेबल चाहिए। ये देखो दो दो बार लिखा हुआ है हर एक चीज़। अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे देखो तीस पर पेज में, इसमें देखोगे इसकी हाइट ज़्यादा है और चौड़ाई देखोगे कम है। अगर मैं यहाँ क्लिक करता हूँ देखोगे इसकी चौड़ाई ज़्यादा है और इसकी हाइट कम है। अगर आपने ये वाला लेबल सेलेक्ट कर लिया तीस पर पेज वाला, तो एक पेज में तीस लेबल तो आएंगे, पर इसमें क्या होगा, हाइट आपको ज़्यादा मिलेगी लेबल की और चौड़ाई कम मिलेगी। तो लेबल जो प्रिंट आउट होगा वो देखो इस तरह से होगा। न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना आपको, ये देखो लेबल इस तरह से प्रिंट आउट होगा। ये देखने में देखो आपको दिख रहा है कैसा लग रहा है, ये देखो, तो इसकी हाइट ज़्यादा है और चौड़ाई कम है। अगर मैं यहाँ पे लेबल का डिजाइन चूज करूँ, मैं चलते हैं लेबल वापस और यहाँ पे ऑप्शन में चलते हैं, सेकंड वाला जो है ना तीस पर पेज, इस पे क्लिक करके अब मैं ओके करता हूँ। देखो इसमें क्या है, पेज की चौड़ाई ज़्यादा है, लेबल की चौड़ाई ज़्यादा है और हाइट कम है। तो ये लेबल देखने में ना आपको थोड़ा बढ़िया लगेगा उससे। देखो यहाँ पे करते हैं न्यू डॉक्यूमेंट, ये देखो ये लेबल आपको थोड़ा ठीक लग रहा होगा। अब कंट्रोल ई करना आपको, और कंट्रोल ई करोगे सेंटर में आ जाएगा। ये बोल्ड करना है इसको कंट्रोल बी से बोल्ड कर सकते हो, साइज बड़ा छोटा करना है आप यहीं पे सारी चीज़ यहीं से मेंटेन कर सकते हो। तो लेबल बन के आपका बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसको आपको प्रिंट आउट निकालना है, और प्रिंट आउट ऐसे पेपर पर निकालना जो चिपकने वाला पेपर होता है, ठीक है। उस पर निकाला इसका प्रिंट आउट, और जो भी आपने सामान बेचा उस पर ले स्टिकर उठाया उसके ऊपर चिपका दिया। तो लेबल बनाने की जरूरत पड़ती है आपको, तो इस तरह से आप लेबल बना सकते हो एक पेज में तीस लेबल, और ऑटोमेटिक ही लेबल का साइज ऑटोमेटिक सेट होता है इसके अंदर, तो अपने आप ही साइज ले लेता है। देखो क्लियर है आपका इतना? तो लेबल बनाने का काम है तो आप इस तरह से लेबल बना सकते हो। अब देखो हमारा अगला ऑप्शन है, अब आओगे रिव्यू टैब में। रिव्यू टैब में पहला ऑप्शन यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर। ये क्या होता है देखो, जैसे यहाँ पे कुछ मैं गलत लिखता हूँ और देखना स्पेलिंग ग्रामर से हम कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ आई हैज अ पेंटिंग, ठीक है, यहाँ लिखा मैंने आई हैज अ पेंटिंग। देखो अब यहाँ पे आ गया रेड लाइन, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ गलत है इसलिए यहाँ पे आ गया रेड लाइन। इसको ठीक करना है, कैसे ठीक करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर पे जाओगे, और देखो यहाँ पे P A I N T A N G से कितने सारी स्पेलिंग बन सकती है, वो सेशन में दिखा रहा है आपको यहाँ पे देखो। तो यहाँ पे तीन ही स्पेलिंग बन सकती है। तो आपको इसमें से क्या लिखना है, तो हमें लिखना है ऊपर वाला पेंटिंग, तो यहाँ पे क्लिक करके चेंज करेंगे, देखो ये ठीक हो जाएगा। इसमें ग्रामर मिस्टेक है शायद, इसमें दिखा नहीं रहा, कुछ और लिखते हैं हम यहाँ पे। मैंने लिखा ए एप्पल, ए एप्पल लिखा मैंने। अब देखोगे यहाँ पे एक ब्लू कलर आ गया है और एक रेड कलर आ गया है। ये जो ब्लू कलर आपको दिखा रहे हैं ना, इसका मतलब है ग्रामर मिस्टेक। और जहाँ पे एप्पल लिखा हुआ है इसमें लास्ट में क्या आएगा, ई आएगा। जिसके नीचे आपको रेड लाइन दिखाई दे इसका मतलब वो वर्ड गलत लिखा हुआ है। और जहां पे आपको ब्लू लाइन दिखाई दे इसका मतलब वहां पे कुछ ग्रामर मिस्टेक है। तो इसको ठीक कैसे करना है, बस आपको यहाँ पे जाना है स्पेलिंग ग्रामर पे, इसका शॉर्टकट की होता है एफ सेवन प्रेस कर दोगे फिर भी ओपन हो जाएगा ये। और यहाँ देखो ए डबल पी से कितने सारे वर्ड बन सकते हैं वो सब आपको यहाँ पे दिखा रहा है। तो हमें तो भैया एप्पल लिखना था यहाँ पे ई वाला लास्ट में, चेंज करेंगे ठीक हो जाएगा। और यहाँ बता रहा है ए नहीं आएगा, यहाँ पे देखो क्या आएगा, एन आएगा, क्योंकि पहला अक्षर यहाँ पे वोवल है। तो यहाँ पे चेंज कर देंगे इसको भी, देखो ये भी ठीक हो जाएगा। और यहाँ लिखा है spelling and grammar check is complete, you are good to go. देखो तो कोई भी ग्रामर मिस्टेक होती है उसके नीचे अगर मान लो 2013 से नीचे का वर्जन है तो वहां पे आती है ग्रीन लाइन, 2013 से ऊपर का वर्जन है या 2013 है तो उसमें आती है ब्लू लाइन ग्रामर मिस्टेक में। ठीक है, बस इसका ध्यान रखना आप। वैसे तो कोई भी गलती होती है मैं ऐसे ठीक कर लेता हूँ, देखो बस यहाँ पे राइट क्लिक करना है आपको, राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो ए डबल पी से कितने वर्ड बन सकते हैं सब आपको दिखा रहा है। जो भी आपको लिखना है बस यहाँ पे क्लिक कर दो, एंटर करोगे, ग्रामर मिस्टेक है, राइट क्लिक किया और यहाँ पे एन कर दिया। जरूरी नहीं आपको स्पेलिंग ग्रामर में जाना ही है, आप राइट क्लिक करके भी इसको ठीक कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है। अब जैसे यहाँ पे लिखा मैंने श्याम, यहाँ पे आ गया रेड लाइन, पर ये नाम गलत लिखा हुआ है क्या, सही लिखा हुआ है, तो इसको आप यहाँ से राइट क्लिक करके इग्नोर कर सकते हो, ऐसा कुछ है तो। ठीक है। अगला ऑप्शन होता है हमारा वर्ड काउंट। वर्ड काउंट क्या होता है, नाम में पता चला आपको, वर्ड काउंट मतलब वर्ड को काउंट करने के लिए। जैसे यहाँ पे लिखा मैंने my name is Singh, अब मुझे यहाँ पे देखना है कितने वर्ड मैंने यहाँ पे टाइप किए हैं, तो इसको देखने के लिए आप नीचे भी देख सकते हो, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है आपने अभी तक चार वर्ड टाइप किए हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टेटस बार में। या तो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं वर्ड काउंट पे, देखोगे सब कुछ बता देगा पूरे आपके डॉक्यूमेंट के बारे में। आपके पास टोटल पेज एक है और आपने अभी तक वर्ड टाइप किया है चार, और कैरेक्टर कितने हैं इसके अंदर तेरह, जैसे पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तो तेरह हमारे कैरेक्टर हो गए। और आप साथ में स्पेस भी काउंट करना चाहते हो तो होंगे टोटल सोलह, क्योंकि इनके बीच में देखो एक माई के बाद स्पेस है, एक नेम के बाद स्पेस है और एक इज के बाद स्पेस है, तो तेरह और तीन हो गए सोलह कैरेक्टर विद स्पेस। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है पैराग्राफ कितने आपके पास एक है और लाइन कितने आपके पास एक है। अगर यहाँ पे मान लो कुछ ज़्यादा लिखा होता, अगर मैं यहाँ पे कुछ ज़्यादा लिख दूँ अब मैंने देखो यहाँ पे कितनी सारी लाइनें लिख दी, वर्ड बहुत सारे लिख दिए मैंने। अब वर्ड काउंट पे क्लिक करोगे ये आपको सब कुछ दिखा देगा। आपके पास नंबर ऑफ पेज एक है, वर्ड कितना लिखा है इसके अंदर दो सौ उनतालीस, और लेटर या कैरेक्टर कितने हैं एक हज़ार तिरसठ। साथ में स्पेस भी काउंट करोगे तो बारह सौ संतानवे है, और पैराग्राफ कितने हैं पाँच, और लाइन कितनी है पंद्रह। चेक कर लो आप, सब कुछ ठीक बता रहे हैं। तो ये फीचर होता है आपका वर्ड काउंट का। एक होता है हमारा न्यू कमेंट। न्यू कमेंट क्या होता है, अगर आपको कोई कमेंट लगाना है, जैसे यहाँ पे लिखा है डॉक्यूमेंट, इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे क्लिक किया मैंने न्यू कमेंट पे, तो इसके बारे में कुछ आप लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे लिख दिया मैंने वेरी गुड, तो यहाँ देखोगे कमेंट आ चुका है। अब मैंने इसको सेलेक्ट किया चूज को, और यहाँ पे गया मैं न्यू कमेंट पे, यहाँ लिख दिया देखो मैंने गुड, तो यहाँ भी देखो एक कमेंट आ गया। इसको मैंने सेलेक्ट किया वेयर को, और मैं यहाँ पे गया न्यू कमेंट पे, और यहाँ पे जैसे मैं लिख दिया हेलो, देखो यहाँ भी एक कमेंट आ गया। तो मैंने यहाँ पे तीन कमेंट लगाए हैं, तीनों कमेंट आपको दिखाई दे रहा है। और कमेंट में आगे पीछे करना आपको, तो यहाँ पे आप नेक्स्ट करोगे, देखो यहाँ से आगे हो रहा है, और प्रीवियस करोगे यहाँ से पीछे हो रहा है। कोई कमेंट आपको डिलीट करना है, जैसे मान लो हेलो वाला कमेंट मुझे डिलीट करना है, तो यहाँ तक पहले आपको पहुँचना पड़ेगा। पहुँचने के लिए आप यहाँ करोगे नेक्स्ट, एक बार और नेक्स्ट, यहाँ तक पहुँच चुके हो, और यहाँ पे डिलीट का बटन दबा दोगे, ये डिलीट हो जाएगा। कोई कमेंट आपने डिलीट कर दिया, वापस लाना है, कंट्रोल जेड कर देना, वापस आ जाएगा। इतना समझ में आ गया। अगर मान लो आपने कोई कमेंट लगा दिया है, आप चाहते हो यहाँ पे कमेंट दिखाई ना दे, तो उसके लिए क्या होता है, यहाँ पे एक सेटिंग होती है शो मार्कअप की। शो मार्कअप पे जाना है आपको, और यहाँ पे कमेंट पे टिक लगा हुआ है, इसको आप बस टिक हटा देना, कमेंट आपको दिखाई नहीं देगा। कमेंट वापस देखना आपको तो शो मार्कअप पे जाना है, और यहाँ पे कमेंट पे टिक लगा देना वापस, तो कमेंट आपको दिखाई देने लग जाएगा। और कमेंट डिलीट करना है तो आप डिलीट करो इसको, यहाँ पे नेक्स्ट करो, ये डिलीट हो जाएगा। प्रीवियस करो, इसको भी डिलीट करो, प्रीवियस करो, इसको भी डिलीट करो, सारे कमेंट डिलीट हो गए। जैसे फेसबुक पे कमेंट करते हो, व्हाट्सएप पे कमेंट करते हो, ठीक है। उसके बाद होता है हमारा एक ट्रैक चेंज। अब ये डॉक्यूमेंट है, इसे मान लेते मैं कुछ भी चेंजेस करता हूँ तो आपको क्या याद रहेगा? वो कुछ करूँ मैं चेंजेस, याद रहेगा आपको? देखे जैसे यहाँ पे मैंने डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, इसको मैं डिलीट कर दूँ तो आपको याद रहेगा मैंने क्या डिलीट किया है?
डॉक्यूमेंट।
हैं? पूछ रहा हूँ आपसे, याद रहेगा ना क्या डिलीट किया मैंने? डॉक्यूमेंट डिलीट किया है। मैं क्या करूँ, फोर को भी डिलीट कर दूँ, अब याद रहेगा ना। पहले मैंने डिलीट किया था डॉक्यूमेंट, उसके बाद डिलीट किया फोर, उसके बाद यहाँ पे मैंने ये जो लिखा है ना एलिमेंट्स, इसको मैंने यहाँ से कट किया और यहाँ पे मैंने मैच के बाद इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है।
फोर।
उसके बाद यहाँ पे कैन लिखा हुआ है, इसको भी मैंने यहाँ से कट किया और कीप के बाद यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने इसका ना टेक्स्ट साइज थोड़ा इंक्रीज कर दिया। याद रहेगा ना आपको सारी चीज़ जो मैं कर रहा हूँ।
क्योंकि मैं एक बार नहीं करूंगा इसको, कम से कम मान लो यहाँ पे मैं करने वाला हूँ सौ से डेढ़ सौ बार, नहीं रहेगा ना, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो ट्रैक चेंज का। ट्रैक चेंज में क्या होता है, जो भी आप चेंजेस करोगे तो वो नहीं यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक दिखाता रहेगा, आपने जो भी चेंजेस किया वो बताता रहेगा आपने ये चेंजेस किया है। ऐसा इसलिए है, जैसे मान लो हमने कोई डॉक्यूमेंट ओपन किया, उसमें मान लो हमने कुछ करेक्शन किया, चेंज किया, तो हमें पता तो होना चाहिए हमने क्या चेंज किया, इसमें दिखाई दे। और हमने जो भी चेंज किया है अगर उसको रखना है तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है एक्सेप्ट का, अगर उसको नहीं रखना है जो भी आपने चेंजेस किया है तो आप उसको एक ही बार में यहाँ से कर सकते हो रिजेक्ट। ठीक है, तो ये बड़े काम का फीचर है, देखते हैं इसको एक बार। सब कुछ मैंने देखो पहले की तरह कर दिया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे ट्रैक चेंज को ऑन करना कितना आसान है, बस आप यहाँ पे क्लिक करो, ये ऑन हो गया ट्रैक चेंज। अब यहाँ पे लिखा है डॉक्यूमेंट, इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ मैंने डिलीट कर दिया। देखोगे यहाँ पे दिखा रहा है ये डिलीट हुआ है। मैंने क्या किया, जो लुक लिखा हुआ है इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से कट किया और कट करने के बाद मैंने यहाँ पे नीचे ही इस वाली लाइन में यहाँ पेस्ट कर दिया। ये देखो दिखा रहा है आपको, यहाँ से कट हो गए, इधर ये पेस्ट हुआ है। मैंने क्या किया, ये चेंज लिखा हुआ है, इसको मैंने सेलेक्ट किया और मैंने इसका ना एक स्टेप साइज इंक्रीज कर दिया। तो देखो यहाँ पे बता रहा है कि भाई इसका साइज ना ट्वेल्व हो गया है। मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसको मैंने बोल्ड कर दिया, तो ये दिखाएगा, देखो यहाँ पे ना इसको बोल्ड किया गया, यहाँ पे दिखा रहा है, देखो कुछ ही सेकंड पहले यहाँ पे इस फॉन्ट को बोल्ड किया गया। अगर मैं किसी को अंडरलाइन भी कर देता हूँ, जैसे इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको मैं कंट्रोल you से अंडरलाइन कर देता हूँ, देखो ये बता रहा है भैया कुछ ही सेकंड पहले इसको अंडरलाइन किया गया है। मैं कोई भी वर्ड डिलीट कर दूँ, देखो मैसेज आएगा ये वर्ड डिलीट हुआ है यहाँ से। मैं कुछ भी ऐड करता हूँ यहाँ पे, देखो कुछ भी ऐड कर रहा हूँ अपनी तरफ से, उसका भी दिखा रहा है यहाँ पे कुछ वर्ड ऐड, ऐड हुआ है। तो अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट ओपन करके उसमें कुछ करेक्शन किया है और ट्रैक चेंज आपने ऑन कर रखा है, तो आपका बेनिफिट ये होता है कि आपने उस डॉक्यूमेंट में जो भी चेंजेस किया वो आपके सामने ही दिखाई दे रहा है। मैंने इसमें ये चेंजेस किए हैं और जो भी चेंजेस किए हैं मुझे इसमें रखना है चेंजेस को, तो यहाँ पे एक फीचर होता है एक्सेप्ट का, क्लिक करता हूँ यहाँ पे accept all change and stop tracking. अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये सब कुछ एक्सेप्ट हो जाएगा और जो ट्रैकिंग है ये ट्रैक चेंज वाली ये क्या होगा यहाँ पे बंद हो जाएगा। एक फीचर यहाँ पे एक्सेप्ट ऑल चेंज, अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो देखो ये सबका सब एक्सेप्ट हो जाएगा, पर ट्रैकिंग अभी भी चालू है। अगर मैंने जो भी चेंजेस किया है ये मुझे नहीं रखना है, तो यहाँ पे एक फीचर होता है रिजेक्ट करने का, तो यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे एक फीचर होता है रिजेक्ट ऑल चेंज, तो क्लिक करोगे सबको सब रिजेक्ट एक बार में हो जाएगा, सब कुछ पहले की तरह हो गया है। तो अगर आपने किसी डॉक्यूमेंट में काम कर दिया है उसको एक बार में हटाना है सब कुछ, तो रिजेक्ट कर दो, एक बार में सब कुछ हट जाएगा। एक्सेप्ट करना है तो एक बार में सारा एक्सेप्ट कर सकते हो। इसमें एक फीचर और भी है, मान लो हमें जो भी हमने चेंजेस किया है कुछ चीज़ें हमें रखनी है और कुछ चीज़ें हमें नहीं रखनी है, तो यहाँ पे आप पहले ही वहाँ तक पहुँचोगे, नेक्स्ट करोगे, प्रीवियस करोगे। देखो जैसे मान लो मुझे ये जो हमने लुक को कट किया है ना, ये मुझे रखना है, तो यहाँ तक पहले मैं पहुँच चुका हूँ लुक तक। उसके बाद यहाँ पे देखोगे एक्सेप्ट का एक फीचर है और यहाँ लिखा है एक्सेप्ट एंड मूव, नेक्स्ट, तो इस पर मैं क्लिक करूंगा, देखो वो एक्सेप्ट हो गया और मैं आगे मूव कर चुका हूं। इसको मुझे एक्सेप्ट करना है तो यहाँ मैं करूंगा एक्सेप्ट एंड मूव, देखो ये एक्सेप्ट हो गया और मैं आगे मूव हो चुका हूँ। और ऐसी मान लो मुझे कुछ चीजें रिजेक्ट करनी है तो मैं यहाँ पे जाऊंगा रिजेक्ट एंड मूव करूंगा, देखो ये चीज रिजेक्ट रिजेक्ट हो गई है और मैं आगे मूव कर चुका हूँ। और सबका सब रिजेक्ट करना है तो सिंपल है, रिजेक्ट ऑल चेंज या reject all change and stop tracking कर सकते हो आप। तो वो स्टॉप करने के लिए आप यहाँ क्लिक करोगे, ये स्टॉप हो जाएगा। तो ट्रैक चेंज बताओ समझ में आया कि नहीं है? सिंपल है, इसको ऑन करने के बाद जो भी आप काम करोगे वो आपको दिखाता रहेगा आपने क्या क्या करेक्शन किया है। एक्सेप्ट करना है तो एक्सेप्ट कर सकते हो, रिजेक्ट करना है रिजेक्ट कर सकते हो, आगे पीछे मूव करना है तो यहाँ से कर सकते हो। एक लास्ट का फीचर होता है प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट। जैसे मान लो मुझे क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि इस डॉक्यूमेंट में कोई भी बंदा देख सके और काम ना कर सके, बस देख सके। तो उसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे टिक लगाओगे, यहाँ भी टिक लगाओगे और यहाँ भी टिक लगाओगे और यहाँ पे करोगे स्टार्ट इन्फोर्सिंग प्रोटेक्शन, क्लिक करोगे और यहाँ पासवर्ड लगाओगे। ये पासवर्ड दोबारा यहाँ पासवर्ड लगाओगे और यहाँ पे करोगे ओके। इसके बाद क्या होगा, आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी कुछ करेक्शन नहीं कर पाएगा, बस वो देख पाएगा, करेक्शन इसमें नहीं होगा। अगर आपको काम करना है दोबारा तो यहाँ पे करोगे स्टॉप प्रोटेक्शन और यहाँ पे आप पासवर्ड जो भी आपने लगाया था वो एंटर करोगे तो आप इसके अंदर दोबारा काम कहीं भी कर सकते हो। ठीक है, वैसे तो ये काम कभी नहीं आता मेरे लिए। सबसे काम की चीज़ जो है वो आपको यहाँ पे जाना है फाइल पे और यहाँ पे एक लिखा है प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट या प्रो, हाँ प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे करोगे इनक्रिप्ट विद पासवर्ड पे क्लिक करोगे और यहाँ से जो पासवर्ड लगेगा ये मेन होता है। अगर आपने पासवर्ड लगा दिया, फिर फाइल को जाके सेव कर दिया आपने, और यहाँ पे हम सेव कर देते हैं माई डॉक्यूमेंट्स के अंदर, और यहाँ पे किसी फाइल का नाम दे दो, मैंने दे दिया इसको, ये दे दिया और सेव पे क्लिक कर दिया, ओके कर दिया। देखो फाइल का नाम यहाँ पे why you लिखा हुआ है और इसको मैंने बंद कर दिया। आप कभी कोई इस फाइल को ओपन करना चाहेगा तो उसमें क्या होगा, पासवर्ड पूछेगा। जिसने एक्सेल सीखा उसको तो पासवर्ड लगाना आता ही होगा ये वाला। तो यहाँ पे जाना है बस आपको, ये रहा फाइल आपका, क्लिक करोगे पासवर्ड पूछेगा आपसे। अगर आपको पासवर्ड पता है तो आप इस फाइल में एंटर कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते। तो ये था आपका ms word का डे 11। तो हमने क्या क्या सीखा इसमें, एनवलप कैसे बनाते हैं, लेबल कैसे बनाते हैं, स्पेलिंग ग्रामर कैसे ठीक करते हैं, वर्ड काउंट कैसे करते हैं, कोई भी कमेंट कैसे लगाते हैं, उसको डिलीट कैसे करते हैं, या कमेंट को नेक्स्ट प्रीवियस कैसे करते हैं। फिर आपने सीखा ट्रैक चेंज क्या होता है, कैसे अप्लाई करते हैं इसको। उसके बाद शो मार्कअप में कमेंट को कैसे छुपाते हैं, और अगर आपने ट्रैक चेंज लगा दिया है, जो भी आपने करेक्शन किया उसको रखना है तो एक्सेप्ट का यूज कैसे करेंगे या उसको रिजेक्ट कैसे करेंगे, और लास्ट में किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट कैसे करेंगे। तो हो गया आपका ये तेरह पॉइंट टोटल। कोई दिक्कत है अभी किसी पॉइंट में? नहीं है तो आप इसको नोट कर लो।